And to be very honest बताऊं, इसका जो एग्जॉस्ट नोट है वो बहुत ही अच्छा है, तो लोग पलट पलट कर देख रहे हैं कि कौन सी गाड़ी आ रही है। फ्रंट एंड फील जो बिगड़ रहा है ना वो इसके टायर की वजह से हो रहा है। अगर इसमें टायर कंपनी 100 सेक्शन का दे।
अब वीडियो के एंड तक आप यहाँ पर पहुंच चुके हैं तो आपने सब कुछ जान लिया है कि इस गाड़ी में आपको क्या क्या चीज़ें मिलती हैं। सस्पेंशन जो है वो अच्छा मिलता है, कंफर्टेबल है, सारी चीज़ें मैंने आपको वीडियो में बता दी हैं कि क्या क्या चीज़ें मिलती हैं। लेकिन अभी भी हो सकता है आपके दिमाग में थोड़ा सा कंफ्यूजन हो, जिसको मैं दूर करने की पूरी कोशिश करूंगा वीडियो के एंड में। अब हर एक गाड़ी जो है वो हर एक अलग अलग कस्टमर के लिए बनाई गई है, हर एक की एक अपने प्रोज एंड कॉन्स हैं। इसमें भी कुछ कमियां हैं जो कि दूसरी गाड़ी में आपको अच्छाइयों के तौर पर मिलेंगी, और दूसरी गाड़ियों में कुछ कमियां हैं जो कि आपको TVS इस motorcycle में ऑफर कर देता है, जो अच्छी चीज़ें मिल जाती हैं। तो ऐसे करके बहुत सारी चीजें आपको अलग अलग मिल जाती हैं। अब एक परफेक्ट पैकेज की अगर हम बात करें तो यहां पर RTR।
Welcome back everyone, आप देख रहे हैं SR motoworld और फिर मैं आया हूं एक नई वीडियो के साथ। और आज की इस वीडियो में ये RTR 160 4V हमारे साथ में है और इसका मैं आपको राइड रिव्यू देने वाला हूं कि ये इंडियन रोड्स पर कैसा परफॉर्म करती है। ओके, तो bike हमारा ऑलरेडी वेट कर रही है, LED headlamp on है, डिजाइन आप देख सकते हैं, मैट ब्लैक कलर स्कीम आपको इसमें मिलती है। थोड़ी थोड़ी बारिश भी होती जा रही है, थोड़ी थोड़ी धूप भी होती जा रही है, मौसम बार बार बदल रहा है। सीट जो है वो आपको सिंगल सीट मिलती है, बहुत सारी चीज़ें इसमें मिल जाती हैं। तो ये सारी चीज़ें यदि दिखने में कैसी है, बिल्ड क्वालिटी कैसी है, क्या क्या चीज़ें इसमें मिलती हैं, वो सारी चीज़ें हमने इसके वॉक राउंड में कवर करी हैं, वो आप देख सकते हैं। इससे पहले कि बारिश हो, उससे पहले कि हम यहाँ से निकल जाते हैं। तो राइड रिव्यू हम स्टार्ट करें उससे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि क्या ये आपके लिए कंफर्टेबल रहेगी या नहीं। तो मेरी हाइट 5 फुट 8 इंच है और मैं इसमें ईजिली फ्लैट फुट कर पा रहा हूँ। तो 5'7" 5'6" तक के लोगों के लिए कंफर्टेबल है। बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल भी नहीं कहूँगा शॉर्ट राइडर्स के लिए, बट हाँ इतनी रेंज में ये कंफर्टेबल रहेगी। इंजन को हम स्टार्ट कर लेते हैं। एग्जॉस्ट नोट इसका काफ़ी अच्छा है। तो इंजन परफॉर्मेंस की अगर बात करें तो इंजन इसमें 160cc का मिल जाता है, जो कि मैक्स पावर 17.55 PS की प्रोड्यूस करता है। 1,30,000 रुपए की एक्स शोरूम प्राइस में कोई ऐसी motorcycle आप मुझे बता दीजिए जो कि इतनी पावर प्रोड्यूस करता हो। 17.55 PS, 1,31,000 rupees की इसकी एक्स शोरूम प्राइस है, यानी कि वही रेंज आती है 1,30,000-35,000 वाली। तो इस इतनी प्राइस रेंज में और कोई motorcycle नहीं है जो कि इतनी पावर देती है। और इसमें जो 14.67 न्यूटन मीटर्स के आसपास का टॉर्क आपको इसमें मिल जाता है। एग्जैक्ट पावर फिगर्स जो है वो आप ब्रोशर में देख सकते हैं या फिर गूगल पर आपको मिल जाएंगे। ग्राउंड क्लियरेंस 180 mm का है, तो खराब रोड्स पर ये आराम से जा सकती है, कोई दिक्कत आपको इसमें नहीं आने वाली है। उसके बाद अगर हम क्लच फील की बात करें तो क्लच जो है वो थोड़ा सा हेवियर साइड पर है, ऐसा लगा मुझे, क्योंकि अभी मैंने कुछ टाइम पहले दूसरी motorcycle चलाई तो उनमें काफी लाइट क्लच आ रहा है। राइडिंग पोस्चर की अगर बात करें तो riding posture is on a bit sportier side, ठीक है। आपको ऐसा लगेगा कि आप एक स्पोर्टी motorcycle चला रहे हैं, राइडिंग पोस्चर इसका स्पोर्टी आपको मिल जाता है, अपराइट है, रिलैक्स्ड मिलता है, कोई इसमें प्रॉब्लम नहीं आएगी। लेकिन वो गाड़ी चलाने का जो फील है ना वो स्पोर्टी से ही आता है। तो थोड़ा सा ही आगे की तरफ झुक के, थोड़ा फ्रंट बायस्ड, हैंडल बार की तरफ, हैंडल बार वाइड मिल जाता है आपको, तो उससे आपको स्पोर्टी फील भी आ जाएगा और कंफर्टेबल राइडिंग पोस्चर भी मिल जाएगा। मुझे मालूम है ये यही सेम चीज़ मैं सारी नेकेड मोटरसाइकिल्स के रिव्यूज़ में रिपीट करता हूँ, क्योंकि ऑब्वियसली वो यही है ना, जो चीज़ है वो मैं आपको बता रहा हूँ। तो फुट पेग्स जो है वो थोड़े से रेयर सेट हैं, फुट पेग्स रेयर सेट होने की वजह से और ज़्यादा स्पोर्टी फील आ जाता है। जो ये टैंक में नी रेसेशंस बने हुए हैं ये बहुत ही अच्छे हैं, इससे motorcycle के साथ ऐसे कनेक्टेडनेस फील हो जाती है। अगर हम सीट की बात करें इसकी, तो सीट जो है वो कंफर्टेबल है, स्पेशियस है, बेहद शानदार सीट कंपनी ने इसकी दी है, नाइस एंड स्पेशियस है। बैक टंगा हुआ हूँ मैं, और अगर पीछे पिलियन को भी बिठा लूंगा तो वहां पर आपको अच्छी स्पेस मिल जाएगी। Unlike other 160cc motorcycles like Xtreme 160R और MT-15 है ना, तो इनमें आप पिलियन को इतने आराम से नहीं बैठा सकते जिसमें इस motorcycle में जितना बिठा सकते हैं। इंजन परफॉर्मेंस की हम बात करें तो 5 स्पीड गियरबॉक्स इसमें आपको मिल जाता है। इंजन की पावर फिगर्स मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। मिड रेंज परफॉर्मेंस इंजन में अच्छा मिलता है, लो एंड और पिकअप भी अच्छा है इंजन का। जैसे ही आप क्लच को छोड़ेंगे वैसे ही आपको इंजन में जो है अच्छा पिकअप इसमें मिलेगा। तो इंजन जो है वो अच्छा है, इंजन रिफाइनमेंट भी इसका काफ़ी अच्छा है। हायर RPMs पर अराउंड 8000 RPM के बाद जो है इसमें आपको वाइब्रेशन महसूस होगा थोड़ा बहुत फुट पेग्स पर, जो कि बिल्कुल नॉर्मल है, सारी गाड़ियों में हाई RPM पर रेड लाइन में महसूस होता है। तो थोड़ी सी बजीनेस आपको इसमें महसूस होगी फुट पेग्स पर। हैंडल बार पर कोई वाइब्रेशन नहीं है, हैंडल बार मिरर्स पर हल्की सी बजीनेस है, बट उतना ज़्यादा वो कोई मतलब क्रिएट नहीं करता, इशू क्रिएट नहीं करता, इरिटेटिंग वाइब्रेशन नहीं है वो, जैसे कि दूसरी मोटरसाइकिल्स में बिल्कुल 3-4 हज़ार RPM से ही क्रीप करना शुरू कर देता है, ऐसा नहीं है। इसमें आपको 3 राइडिंग मोड्स मिल जाते हैं, ठीक है। तो आपको इसमें स्पोर्ट मिल जाता है, अर्बन मिल जाता है और रेन मिल जाता है। तो ये सारे राइडिंग मोड्स चेंज करने से पावर एक तो चेंज हो जाएगी। स्पोर्ट मोड में आपको सबसे ज़्यादा पावर मिलेगी और अर्बन मोड अगर आप जाते हैं तो उससे पावर थोड़ी सी और कम हो जाती है, रेन मोड में पावर और कम हो जाती है। ओके, बहुत ज़्यादा मौसम बिगड़ रहा है यहाँ पर। तो इस तरीके से पावर जो है वो चेंज होती रहती है। और कुछ मुझे ऐसा लगता है ABS का भी इसमें चेंज होता होगा, तो ABS जो है वो कितना ज़्यादा सेंसिटिव रहेगा, वो रेन मोड में ज़्यादा सेंसिटिव हो जाता होगा। और अगर आप जैसे चेंज करते हैं इसका मोड तो स्पोर्ट मोड में वो थोड़ा सा आपको जो है छूट दे देता होगा कि हाँ भाई भगा लो गाड़ी अब अच्छे से। विंड ब्लास्ट जो है वो काफ़ी तेज़ आ रही है और ऐसे आ रही है, फ्रंट नहीं, टेल विंड नहीं, <laughs> ऐसे आ रही है, क्रॉस विंड आ रही है बिल्कुल। तो क्रॉस विंड में अभी तक तो motorcycle मुझे स्टेबल लग रही है। 146 kg का इसका कर्व वेट है, अभी तक वेट में मुझे कोई कमी नहीं लगी, मतलब ऐसा नहीं लगा कि यार motorcycle का वेट थोड़ा सा और बढ़ा देती कंपनी या कम कर देती, ये सब चीज़ें मुझे नहीं लगी। लेकिन वो क्या चीज़ लगी वो मैं आपको बताता हूँ, थोड़ा सा कैच है, आप सोचेंगे तारीफ ही तारीफ कर रहा है। जो फ्रंट एंड फील है वो motorcycle का उतना अच्छा नहीं है, टू बी वेरी ऑनेस्ट। जो फ्रंट एंड है उससे motorcycle उतनी ज़्यादा मुझे स्टेबल फील नहीं हो रही, थोड़ा सा ऐसा लग रहा है कॉन्फिडेंस इंस्पायर नहीं कर रही है। सीधी लैंग्वेज में बोलें तो कॉन्फिडेंस इसमें मुझे नहीं आ रहा है। कॉन्फिडेंस जब ही आएगा जब थोड़ा सा फ्रंट एंड जो है वो हैवी हो जाएगा। और मैं बताऊं आपको फ्रंट एंड भी अच्छा है इसमें, फ्रंट एंड का भी उतना ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है। जो फ्रंट एंड फील जो बिगड़ रहा है ना वो इसके टायर की वजह से हो रहा है। अगर इसमें टायर कंपनी 100 सेक्शन का दे देती तो ये जो हल्की सी ये हल्का सा ये वॉबलिंग इफेक्ट आ रहा है और जो हल्कापन आ रहा है फ्रंट एंड पे वो खत्म हो जाता। तो टायर जो है वो इसका 90/90 का मिलता है यार। ग्रो अप TVS 100 section का टायर दो, क्या कर रहे हो? 100 सेक्शन का टायर इसमें होना चाहिए था, जो कि ऑलरेडी दूसरी 160cc motorcycles में आता है। और 150cc motorcycles में तो फैशन चला आ रहा है 140 सेक्शन का पीछे वाले टायर में, ठीक है। तो रेड टायर उनमें 140 सेक्शन का आता है, बट कंपनी इसमें नहीं देती, वो सब हम समझ सकते हैं, माइलेज होगा, जो भी होगा, जो भी चीज़ें होंगी।
ABS calibration की वजह से या जो भी कंपनी ने करके रखा है। बट जो फ्रंट टायर है वो 100 सेक्शन का होता तो फ्रंट एंड स्टेबिलिटी इसकी अच्छी हो सकती थी, ठीक है। गियर शिफ्टिंग की अगर बात करें तो गियर शिफ्ट स्मूथ है, अच्छे हैं, लेकिन कभी कभी ऐसा लगता है वो एक क्लिक साउंड इसमें आ जाता है, तो वो थोड़ा अपनी मर्जी से चलते हैं, कभी अच्छे हो जाएंगे, कभी आपने ख़राब तरीके से ट्रीट करा motorcycle तो ख़राब हो जाते हैं। Okay, but gear box smooth है, अच्छा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मल्टीपल डाउन शिफ्ट्स में हाँ थोड़ी सी प्रॉब्लम आ जाती है कभी कभी, तो ये ना हायर गियर पर नहीं चल सकती है motorcycle. अगर जैसे अभी हम फोर्थ गियर पर फिफ्थ डाल देते हैं, ठीक है, तो ये motorcycle यहाँ पे नॉकिंग करेगी, वो नॉकिंग टिपिकल नॉकिंग वाला फील देती है, वो थड़ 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 ऐसे करती हुई जाती है। तो ये चीज़ जो है वो थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक है, क्योंकि सिटी ट्रैफिक में जब आप इसको चलाएंगे तो आपको ऐसा लगेगा कि motorcycle बार बार आपसे गियर्स की डिमांड कर रही है, और बार बार गियर चेंज करना जो है वो डेली राइडिंग में थोड़ा सा ट्रिकी हो जाता है, थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक हो जाता है। कंफर्ट की अगर हम इसमें बात करें तो सिटी ट्रैफिक में मैं इसलिए लेकर आया हूँ क्योंकि यहाँ पे होते हैं रोड्स थोड़े से ख़राब, पॉट होल्स होते हैं। हाईवे पर तो हम जो है पता चल ही जाता है, हाईवे पर स्टेबिलिटी सब चीज़ों के बारे में बता चुका हूँ। फ्रंट एंड का जो सस्पेंशन है वो थोड़ा सा सॉफ्टर साइड पर है, ये भी एक रीज़न है कि फ्रंट एंड फील जो है वो उतना शार्प और उतना अच्छा नहीं आ पा रहा है motorcycle में। बट वो एक कंप्लेंट के तौर पे मैंने उस टाइम बता दिया, लेकिन अब मैं उसको आपको फ़ायदे के हिसाब से बताऊंगा कि फ़ायदा है ये। क्यों फ़ायदा है? फ़ायदा इसलिए है क्योंकि ये सॉफ्ट सस्पेंशन हो गया है, तो सॉफ्ट सस्पेंशन से आपका जो कंफर्ट है वो बहुत अच्छा हो गया है। ख़राब रोड्स पर, मतलब इतने ज़्यादा ख़राब रोड्स पर मैं चलाता हुआ आया हूँ इस motorcycle को, मुझे कहीं पर भी ऐसा नहीं लगा कि यार अब बहुत हो गया, अब कमर दुख रही है, अब ज़्यादा नहीं चलाते बन रही है, motorcycle प्रॉब्लम दे रही है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं हुआ। बहुत अच्छा सस्पेंशन सेटअप है, बहुत अच्छा कंफर्ट कंपनी ने दिया है, और ये जो फ्रंट एंड स्टेबिलिटी जो कॉम्प्रोमाइज़ हुई है ये सस्पेंशन की वजह से ही हुई है। तो आपको दोनों में से कोई एक चीज़ मिल सकती है। अगर आप चाहें कि आपको सिर्फ शार्प हैंडलिंग चाहिए तो वो फिर ट्रैक motorcycle टाइप की बन जाएगी, ठीक है, वो बहुत आपको शार्प हैंडलिंग मिलेगी, अच्छी मिलेगी, बट सस्पेंशन हार्ड हो जाएगा। अगर आपको सिटी ट्रैफिक के हिसाब से चाहिए तो सस्पेंशन थोड़ा सा अच्छा कंफर्टेबल भी कंपनी कर देती है, प्लश कर देती है, और उसकी वजह से हैंडलिंग जो है वो थोड़ी सी कॉम्प्रोमाइज़ हो जाती है। बट इंजन परफॉर्मेंस इसका काफ़ी अच्छा है, बहुत अच्छा इंजन परफॉर्मेंस मिलता है। और मैं आपको बताऊं ये 8000 RPM तक भी पुल करती है, तो टॉप एंड परफॉर्मेंस भी इसमें थोड़ा थोड़ा सा आपको मिलता रहेगा। आपको ऐसा नहीं लगेगा कि ये 5000 RPM के बाद डेड हो गई है बिल्कुल, तो उसके बाद भी थोड़ा थोड़ा आपको परफॉर्मेंस मिलता रहेगा। इसमें 5 स्पीड गियर बॉक्स मिलता है, तो 5 गियर के साथ आप और क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं। बट टॉप एंड परफॉर्मेंस भी इसमें कंपनी ने दिया है, देने की कोशिश करी है। And to be very honest बताऊं, इसका जो एग्जॉस्ट नोट है वो बहुत ही अच्छा है, तो लोग पलट पलट कर देख रहे हैं कि कौन सी गाड़ी आ रही है। ब्रेकिंग की अगर हम बात करें तो यार ब्रेकिंग जो है वो एक ऐसी चीज़ है जिसने मुझे थोड़ा सा इस motorcycle में डिसअपॉइंट करा है। ब्रेकिंग उतनी ज़्यादा अच्छी नहीं है, तो फ्रंट ब्रेक जो है इसमें आपको स्पॉन्जी इफेक्ट देता है थोड़ा सा, उतना अच्छा ब्रेक नहीं है, उतना इनिशियल बाइट, उतनी शार्प इनिशियल बाइट आपको फ्रंट ब्रेक से नहीं मिलेगी। और सस्पेंशन भी जो है वो काफ़ी ज़्यादा डिप करता है, तो वो तो एक अच्छी चीज़ है कि यार सस्पेंशन अच्छा है, कंफर्ट अच्छा है, लेकिन ब्रेकिंग जो है वो थोड़ी सी और ज़्यादा बेहतर हो सकती थी, इनिशियल बाइट थोड़ी सी और ज़्यादा शार्प हो सकती थी। और अभी रिसेंटली मैंने NS 160 चलाई थी, तो NS 160 में तो मुझे याद है कि मैंने अपने वर्ड्स ये बोले थे कि इसमें टच स्क्रीन ब्रेक्स हैं बिल्कुल, ठीक है, तो उसके जो ब्रेक्स हैं वो तो काफ़ी अच्छे हैं, तो इसलिए मुझे इसके भी कम लग रहे हैं। तो थोड़ा सा और ज़्यादा ब्रेकिंग परफॉर्मेंस होता तो अच्छा रहता। जो सबसे अच्छी चीज़ लगी मुझे इसमें कंफर्ट और इंजन परफॉर्मेंस लगा, दो चीज़ें बहुत अच्छी लगी हैं। हैंडलिंग जो है वो देखिए कंफर्ट बढ़ता है तो थोड़ी सी कॉम्प्रोमाइज़ होती है, वो जनरल सी बात है। तो मैंने I hope so पूरी चीज़ें रिक्वायर्ड डिटेल्स इस motorcycle के बारे में कवर कर दी होंगी कि ये चलने में कैसी है, क्या है क्या नहीं है। तो कंफर्ट इसमें आपको सबसे बेहतरीन मिलेगा और इंजन परफॉर्मेंस बहुत अच्छा मिलेगा, ठीक है। इंजन परफॉर्मेंस में आपको लो एंड और मिड रेंज काफ़ी स्ट्रॉन्ग आपको इसमें मिलता है। जैसे ही आप क्लच छोड़ेंगे तो आपको वो एक जर्क सा देगी, तो आपको लगेगा कि हाँ थोड़ी सी पावर है motorcycle में, अच्छी खासी है।
अब वीडियो के एंड तक आप यहाँ पर पहुंच चुके हैं तो आपने सब कुछ जान लिया है कि इस गाड़ी में आपको क्या क्या चीज़ें मिलती हैं। सस्पेंशन जो है वो अच्छा मिलता है, कंफर्टेबल है, सारी चीज़ें मैंने आपको वीडियो में बता दी हैं कि क्या क्या चीज़ें मिलती हैं। लेकिन अभी भी हो सकता है आपके दिमाग में थोड़ा सा कंफ्यूजन हो, जिसको मैं दूर करने की पूरी कोशिश करूंगा वीडियो के एंड में। अब हर एक गाड़ी जो है वो हर एक अलग अलग कस्टमर के लिए बनाई गई है, हर एक की एक अपने प्रोज एंड कॉन्स हैं। इसमें भी कुछ कमियां हैं जो कि दूसरी गाड़ी में आपको अच्छाइयों के तौर पर मिलेंगी, और दूसरी गाड़ियों में कुछ कमियां हैं जो कि आपको TVS इस motorcycle में ऑफर कर देता है, जो अच्छी चीज़ें मिल जाती हैं। तो ऐसे करके बहुत सारी चीजें आपको अलग अलग मिल जाती हैं। अब एक परफेक्ट पैकेज की अगर हम बात करें तो यहां पर rtr 160 जो है 1,31,000 रुपीस की एक्स शोरूम प्राइस में मेरे हिसाब से एक अच्छा ऑप्शन है, जो कि आपको स्पोर्टियर लुक्स देता है। 4 वाल्व आपको इंजन मिल जाता है जिसमें टॉप एंड परफॉर्मेंस अच्छा है, सेटिस्फैक्टरी परफॉर्मेंस आपको इसमें मिलता है टॉप एंड में एक 160cc engine के हिसाब से, क्योंकि 160cc 150cc वाली जो रेंज होती है ये टॉप एंड परफॉर्मेंस के लिए नहीं बनी रहती है। हैंडलिंग जो है इसमें थोड़ी सी आपको कम मिलेगी, हैंडलिंग उतनी शार्प उतनी रिस्पॉन्सिव नहीं है, लेकिन हाँ आपको इसको चलाने में मजा आएगा, स्पोर्टियर राइडिंग फील आपको मिल जाएगा। अभी आप MT-15 से अगर इसको कंपेयर करें तो वहां पर जो है MT-15 में पीछे की सीट पिलियन सीट की वजह से लोग उस गाड़ी को बहुत ज्यादा नेग्लेक्ट कर देते हैं, क्योंकि हर इंसान को जो है सिंगल ट्रैवल नहीं करना रहता, किसी को दो लोग बैठने, तो इसमें आपको सीटिंग भी अच्छी मिल जाती है, कंफर्टेबल सीट आपको मिल जाती है, नाइस एंड स्पेशियस है। MT-15 को लोग सीट की वजह से रिजेक्ट करते हैं, जो कि आपको यहाँ पर एक अच्छी चीज मिलती है। एक्सट्रीम 160R जो है वो एक अच्छा इंजन है, 2 वाल्व इंजन है, इनिशियल पिकअप अच्छा उसमें आपको मिलता है, लाइट वेट के साथ आती है वो motorcycle, लेकिन वो टॉप एंड परफॉर्मेंस लैक करती है, ठीक है। तो टॉप एंड परफॉर्मेंस जिनको चाहिए उनके लिए ये ऑप्शन अवेलेबल है, और NS 160 का ऑप्शन अवेलेबल है, N 160 भी अवेलेबल है। N 160 में आपको डुअल चैनल ABS मिल जाता है, लेकिन उसमें भी सेम केस है कि वो 2 वाल्व इंजन है, उतना ज्यादा टॉप एंड परफॉर्मेंस आपको नहीं देगा। तो दिखने में वो जरूर फ्रेश लुक्स के साथ आती है, लेकिन ये भी कोई दिखने में कम नहीं लगती है। और NS 160 से अगर इसको कंपेयर करें तो NS 160 से इसका बिल्कुल डायरेक्ट कंपटीशन जाता है, क्योंकि दोनों 4 वाल्व इंजन हैं। NS 160 भी चलने में अच्छी है और अभी तो बजाज ने उसमें अपडेट भी कर दिया है। तो अगर आप इसका और NS 160 का एक डिटेल कंपेरिजन देखना चाहते हैं तो मुझे नीचे कॉमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा, डिटेल कंपेरिजन भी आपके लिए मैं इस चैनल पर बना दूंगा। तो NS 160 के कंपेरिजन में इसमें हैंडलिंग आपको थोड़ी सी कम मिलती है, लेकिन NS 160 का जो सस्पेंशन है वो थोड़ा सा स्टिफर साइड पर है, उसमें ब्रेकिंग आपको अच्छी मिल जाती है इसकी ब्रेकिंग के कंपैरिजन में। तो ऐसी बहुत सारी चीजें हैं, अभी हम ऐसे बात करेंगे तो ऐसे खिचड़ी पक जाएगी, डिटेल कंपैरिजन बना देंगे उसमें आपको पता चल जाएगा कि कौन सी motorcycle आपके लिए ज्यादा बेहतर है। और सिंपल अगर वर्ड्स में कहूं मैं तो ये motorcycle जो है वो आपके लिए एक परफेक्ट पैकेज है। अगर आप एक ऐसी motorcycle ढूंढ रहे हैं जो कि 4 वाल्व इंजन के साथ आए, आपको टॉप एंड परफॉर्मेंस भी अच्छा दे दे, लॉन्ग राइड करें तो वहां पर भी मजा आ जाए, शॉर्ट राइड करें तो वहां पर भी मजा आ जाए, LED headlamp मिल जाए, अच्छी पेंट स्कीम मिल जाए, तो ये सब चीज़ें, अच्छा डिजाइन, आपको सारी चीज़ें इसमें मिल रही हैं। और सबसे बड़ी चीज़ इसमें आपको ये मिलती है कि इसका कंफर्ट अच्छा है। तो अगर आप डेली राइडिंग कर रहे हैं, आपके यहाँ के रोड्स खराब हैं, कॉलोनी के रोड्स खराब हैं, तो वहां पर ये motorcycle जो है आपका साथ अच्छे से देगी, बम्प्स को अच्छे से एब्जॉर्ब कर लेगी और आपकी कमर को मतलब बैक एक नहीं होगा आपको, ठीक है। तो सारी चीजें मैंने आपको इस वीडियो में बता दी हैं। I hope so आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई, वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करे बिना मत जाइएगा। So guys, thanks for watching, stay tuned till then, wait for my next upcoming interesting videos.